आप सोच रहे होंगे कि मैं क्या कर रहा हूँ मैं युद्ध की तैयारी कर रहा हूँ वही युद्ध जो ज्वाला मुखी की भाती कभी भी फट सकता है युद्ध वही जीतता है जो युद्ध में व्यतीत होने वाले समय से अधिक समय युद्ध की तैयारी में लगा है जो युद्धा अभ्यास शेत्र में जितना अधिक समय दे रण भूमी में उतना ही कम रक्त बहेगा एक सामान लोह और तीखी तलवार में अंतर यही है पड़ती है एक तलवार जितनी पीड़ा सहेगी उसका वार उतना ही प्रबल होता है इसलिए पीड़ा से घबराए नहीं उसका सामना करें उसका अभ्यास करें चुकि यही अभ्यास जीवन के युद्ध में आपको विजय श्री बनाता है पक्षपात ना हो इसलिए मैंने अपनी शक्ति को दो भागों में विभाजित किया है परन्तू क्या है ना वासुदेव मुझे संदे है कि आपके ये सेना मेरा आदेश नहीं मानेगी अवश्य मानेगी क्योंकि मैं आरायनी सेना का नेत्रत्व करूंगा मैं हस्तिनापूर की और सियोध में भाग लूंगा और नारायनी सेना का सेनापती बनकर निर्देश दूंगा अब कोई छल नहीं कर पाएगा और नाहीं कोई विद्रोग अब तो आपके मन में कोई संदे नहीं है ना स्वसुर्श्री अब कोई संदे नहीं यह विभाजर मुझे सुईकार है हस्तनापूर अरायनी सेनागी प्रदेक्शा करेगा अब मुझे आग्या देजिए बहुत कारे स्वेश है त्यारिया करने है यह नम्र दास है तुमने ऐसा क्यों किया पार्थ मेरे समर्थन के लिए इतना पड़ा त्याग मुझे ऐसा कुछ नहीं चाहिए माधव जो मुझे आप से दूर करे ऐसी नारायनी सेना से क्या लाब जिसमें नारायन ही न हो यह धर्म यूद है माधव और धर्म वहीं खड़ा होगा जहां आप होंगे और धर्म की वेजय कोई भी सेना नहीं रोख सकते आप सदैव हमारे मार्ग कर शक रहे हैं मुझे विश्वास कि आप वेजय का मार्ग अवश्य दिखाएंगे मैं परतिक्षा करूंगा मुझे ऐसा सुनकर अतिक प्रसनता हुई अर्चन रंबी यात्रा से आया हूँ बहुत ठक गए हूँ जाकर विश्राम कर लोगा कुछ प्रहर बात चले जाने प्रिनिपा मुझे शमा कर दीजे पिता श्री मैंने आपको पक्षपाती समझा मुझसे बहुत बड़ी भूलो गए ठीक गात आपने आप लोगों को नहीं चुनते लोग आपको चुनते हैं हमारा भविश्य हमारे चुनावों का ही परिनाम होता है पुत्री जीवन में किस मोड पर हम क्या निर्णे चुनते उससे सिद्ध होता है कि हमें हमारा लक्ष मिलेगा या नहीं करन तुम क्या होगा पिता श्री मैं ऐसे क्या करूं जिससे मेरे पती और मेरे पिता सुरक्षित रहें कर्म करो लक्ष मन फल की चिंता ना करो तुम्हारे पिता और साम को उनके कर्मों का फल मिलेगा और अर्जुन को अपने कर्मों का मैं भी युद्ध में सम्मिलित होना चाहता हूं मैं अपना निर्ने ले चुका हूं और अपना बक्ष भी चुन चुका हूं जिस होर मेरा मित्र साम होगा अंगराज यूराज दुर्योधन द्वारका से हस्तिनापूर लोट रहें और सूचना ये है कि नारायनी सेना दुर्योधन के पक्ष में आ गई है और कृष्ण अर्जुन के पक्ष में है अंगराज तुम शीग्र हस्तिनापूर लोटो युद्ध हस्तिनापूर की सीमा पर है कांधार राज शकुनी एट अमने के सीमूर्टा कर्दिए मेटर, के सीमूर्टा कर्दि तुम ने ।र के सीमूर्टा कर्दिए मेटर, कृद त है लोटा पीट ये किले परस्तान कर्दार झाज़ है मिताश्री यह अचानत कहा जा रहे मा एक बार बोना अपने कर्तावे के लिए अपने परिवार को छोड़का जा रहे हैं पिताश्री विश्वास नहीं होता अर्जुन इतना बड़ा मूर्ख है इतनी सरलता से मुझे नायरायनी सेना दे दी हाँ कार्पीज लोको कि अच्छा हुआ तो मुझे हैं मिल गए तो अच्छा हुआ तो मुझे हैं मिल गए मैं सोची रहा था कि सबसे पहले यश्व समाचार मैं तुमें ही दूँ जानते हो जानते हो मैंने क्या किया है यही मैं जानना चाहता हूँ कि यह तुमने क्यों किया है प्रतीत होता है कि तुम्हें सुचना पहले ही मिल गई है तुम्हें दुखी क्यों है तुम्हें तु प्रसन्न होना चाहिए मुझे मुझे नारायनी सेना मिली है नारायन के बिना तुम्हें नारायनी सेना मिल गई है मैंने तुम्हें से कहा था कि तुम्हें अर्जुन से पूर्व द्वार का पहुचना है तुम अर्जुन से पूर्व द्वार का क्यों नहीं पहुचे मित्र अरे तुम्हें मिध्य बोद हुआ है मित्र अर्जुन से पूर्व द्वार का पहुचा था क्या तो फिर ऐसा क्यों हुआ अरे क्या हुआ मेत्र कोछ अनुचत नहीं हुआ है सब हमारे हित में हुआ हम दोनों को बराबर का अफसर मिला था कृष्ण या या नायराइनी से ना चुनने का उस मूर्क ने नायराइनी से ना छोड़ कर कृष्ण को चुना और मैंने भी उसकी मूर्कता के लिए उसे रोका पहले आफसर उसे मिला जबकि पहले मैं पहुछा था और तुम्ले वासुदेव को नहीं चुना यह क्या किया तुम्ले वासुदेव को क्यों नहीं चुना बद्र ? पाखंडी कृष्णा को ये उबहार दे देना देना उसको कि उसके पास मेरी एक बस्तू है जो मुझे चाहिए तुम्हें चिंता करने के कोई आवाशक्ता नहीं है मित्र अब हमारा सामना कोई नहीं कर सकता है हमारे पास संसार की सबसे बड़ी और सबसे ताकतवार सेना है नायराइनी सेना जो आज तक कभी पराजित नहीं हुई तुम्हें लगता है कि मैंने कृष्ण को ना चुनकर कुछ अनुचित किया है वो कृष्ण तो इस युद्ध में शस्त्री भी नहीं उठाएगा मित्र तुम जानते हो कि नाराइनी सेना आज तक अब पराजित क्यों रही है वो अब पराजित रही है केवल वासुदेव के कारण और अज वासुदेव मैं नाराइनी सेना का नेत्रत्व करूंगा मैं हस्तिनापूर की और सियुद में भाग लूंगा अब ना ही कोई छल कर पाएगा और ना ही कोई विद्रोग प्रणीपात माता पार्थ क्या हुआ पार्थ कुछ भूल गए थे हाँ माता मैं आपको बताना भूल गया था कि दुआर का पहुंचने में मुझे विलंब हुआ था क्योंकि मार्ग में मेरा एक विचित्र घटना से सामना हुआ तुम्हारे कहने का ताथ पर ये है कि तुम्हारा सामना किसी विचित्र मनुष्य से हुआ मैं यहाँ तुम्हारा ही तो कार करने आया था युवराज तुर्योधन मैं वासुदे पॉंद्रक वासुदे पॉंद्रक वासुदे यही नाम बताया ना उसने जिसने मेरी भाती वेश भूशा भी धारन कर रखी थी है ना हाँ आप जानते हैं मैं अभी कैसा बरशनी बूच रहा है अला आप से क्या चिपा है परंतु मेरी समझ में यह नहीं आ था कि वो पकांडी आपके रूप में परस्तूत होकर सबको प्रमित कर रहा है और आप शांत शांती की आशा में कभी कभी शांत बैठना भी पड़ता है पार्थ मुझे क्या था कि पौंद्रक मेरे नाम का दुर प्योग करके सबको भ्रमित कर रहा है परंतु अवसर सबको मिलना चाहिए अपनी भूल सुधार लेका वही अवसर जो मैं सबको देता हूँ वही अवसर जो मैंने शिशुपाल को दिया था वही अवसर जो मैंने कंस मामा को भी दिया था और यदि मनुष्य अपनी भूल ना सुधार तो उचित समय आने पर उसे अपने कर्मों के भल अवश्य मिलते हैं पार्थ अब तुम मुझे पौंद्रक का संदेश सौप सकते हो पार्थ यदा यदा ती थर्मस्या आदि भारता कर्णा है पार्थ पार्थ यद कर्णा है कर्णा दुम मुझे प्रित भार्थ यह क्या था मादव पॉंद्रक का संदेश पार्थ संदेश? हाँ पार्थ यह संदेश की जो भी मेरे दर्शाय मार्ग पर चलेगा पॉंद्रक उसका नाश कर देगा यह वासु देव नहीं है कौन है यह मित्र? आरे मित्र का मित्र है यह पॉंद्रक पॉंद्रक वासुदेव इन्हीं की सहयता से मैं अर्जुन से पूर्व द्वार का पहुचा और और नहराइनी सेना को अपने पक्ष में कर पाया इस कश्रे मामा श्री की तीवर बुद्धी को जाता है मित्र उन्हीं ने पॉंद्रक को संदेश भेजा कि वो अर्जुन के मार्ग में बाधाउत पन्न करे इन्होंने अर्जुन को रोका और उसी कारणवर्ष में अर्जुन से पूर्व द्वार का पहुच पाया अर्जुन को मार्ग से भटकाने का पूरा प्रवन कर दिया है तो तुमने फिर से चल किया चल जल मैंने नहीं, उन्होंने किया, ये दिश्टर के स्थान पर अर्जुन को भेज कर, मैंने तो केवल, उन्हें उत्तर दिया है, मित्र, उन्होंने जो किया उसे छोड़ो, परन्तु तुम्हें अफसर मिलने पर भी, तुमने वासुदेब के स्थान पर नाराणी सेना को चुन ओ अंगराज, वासुदेव तो दुर्योधन के ही पक्ष में है, मैं हूँ वास्तविक वासुदेव, पॉन्द्रक वासुदेव, दुर्योधन के ही पक्ष में है, मुझे तुम पर दया आती है अंगराज, दया आती है तुम पर कि मुझे समक्ष पाकर भी तुम उस चलिये कृष्ण की माया में उल्चे होए हो, समझ ही नहीं हाथा, कि ऐसी क्या माया डाले उस चलिये कृष्ण ने, कि तुम सब के देखनों को प्रस्तुत ही नहीं हो, पॉन्द्रक! पॉन्द्रक वासुदेव है मेरा नाम, पूरा नाम तो लेना सीखो, अंगराज, खेद है मुझे, खेद है, कि तुम, तुम एक मनुष्टी की पहचान करने में अजमत हो, तुम अपने युद्ध के लिए, अपनी सेना में एक पाखंडी को चुनना चाहते हो, उस पाखंडी, कृष्ण को चुनना चाहते हो तुम, अरे ऐसा क्या है उस चलिय पाखाने कि विश्ण में जो तुम सब सब सारे लोग उसकी और खीचे जा रहे हो क्या समझ संसार में तेव खेग ही माया भी देह गया है हाँ बस बस तुम करो मित्र बस कि मुझे क्रिश्न की वो विशाल सेना चाहिए थी, जो मुझे मिल गई वैसे भी वो निहत्था निशस्ट्र if born मेरे किस काम का है सत्ति कहा है दुरिय॓धन सत्ति चलिया क्रिश्नि, किसी काम का नहीं किखना तुम ही जीतोगे युद्ध क्योंकि तुम्हारे पास केवल नारायन ही सेना नहीं स्वयम वास्तविक नारायन वास्तविक वासुदेर पॉन्द्रक वासुदेर वो क्रिष्न तो मेरा रूप रखकर सबको भ्रामित करता रहता है वो तो उस कृष्न का तो इस संसाँ वह भांदराश अभे इको शब्द्ध वासुदेर के वरत मत कहना and enjoy watching the videos.